हेलो बच्चों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी टाइम में। तो बच्चों mp board कक्षा 10 का हमने कार्बन एंड कंपाउंड चैप्टर शुरू किया हुआ है। तो आज का हमारा तीसरा टॉपिक है कि covalent bonds बनते कैसे हैं। ठीक है बच्चों, तो बिल्कुल ही हिंदी में मैं आपको समझाऊंगा, बिल्कुल ही देसी भाषा में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। बच्चों, कोवलेंट बॉन्ड कुछ नहीं होता, ये एक तरह का केमिकल बॉन्ड होता है जो कैसे बनता है, एटम्स के बीच में इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करके। ठीक है, जब एटम्स के बीच में इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग होती है तो ये covalent bonds बनते हैं। अब ये कैसे बनते हैं बच्चों, ये या तो सिंगल बॉन्ड बनते हैं, या तो डबल बॉन्ड बनते हैं, या ट्रिपल बॉन्ड बनते हैं। ठीक है बच्चों, जब कभी भी दो एटम्स का एक एक एटम शेयर होगा, जब दो किसी एटम का एक एक इलेक्ट्रॉन सॉरी इलेक्ट्रॉन शेयर होगा तो एक पेयर बन गया ना, एक एटम ने भी एक इलेक्ट्रॉन शेयर किया, दूसरे ने भी एक इलेक्ट्रॉन शेयर किया, तो दो इलेक्ट्रॉन शेयर हो गए दोनों का एक एक, तो ये एक पेयर बन गया। जब कभी भी एक पेयर इलेक्ट्रॉन्स का शेयर हो तो बनता है सिंगल कोवलेंट बॉन्ड। जब कभी दो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अगर शेयर होते हैं, मतलब एक एटम ने अपने दो शेयर किए, दूसरे ने भी दो शेयर किए, तो टोटल, टोटल क्या हो गया, चार, तो दो पेयर बन गए ना। जब कभी भी दो एटम्स के बीच में दो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर हों तो वो बनते हैं डबल covalent bonds. सेम अगर तीन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स शेयर होंगे तो क्या बनेगा, ट्रिपल कोवलेंट बॉन्ड। मैं एग्जांपल के साथ आपको समझाऊंगा। ये देखो, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर क्या होता है बच्चों, एक। इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट भी इसकी एक है, एक। वैलेंस इलेक्ट्रॉन भी है इसका एक। इसका मतलब इसको एक ही इलेक्ट्रॉन चाहिए स्टेबिलिटी के लिए। अब देखो डायग्राम में देखो, ये देखो दो हाइड्रोजन को लिया मैंने, इन्होंने क्या किया, एक एक अपना एटम अपना इलेक्ट्रॉन शेयर किया, जो एक्स है ना वो है इलेक्ट्रॉन। ये देखो दूसरी यहाँ पे देखो आके, यहाँ पे देखिए आप, दोनों ने एक एक अपना इलेक्ट्रॉन शेयर किया, तो जब दो इलेक्ट्रॉन शेयर हो गए तो क्या होगा, एक पेयर इलेक्ट्रॉन शेयर हो गया ना इनमें। तो देखो दोनों के बीच में क्या आ गया, एच कोवलेंट बॉन्ड एच, तो ये क्या बन गया, एच टू हाइड्रोजन गैस। तो बच्चों ऐसे शेयरिंग होती है। अगर कोई दो एटम अलग अलग होते हैं और वो दो दो एटम शेयर करते हैं तो यहाँ पे चार एटम शेयर होते हैं, तो यहाँ पे क्या एक की जगह दो बॉन्ड आ जाते हैं यहाँ पे। ठीक है, तो अगर तीन होते तो तीन बॉन्ड आ जाते। तो ऐसे होती है covalent bonds की फॉर्मेशन। चलिए मैं आपको डबल कोवलेंट बॉन्ड का बता देता हूँ। जैसे ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन क्या करता है, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है बच्चों दो और छः, इसका मतलब इसको स्टेबिलिटी के लिए दो इलेक्ट्रॉन्स चाहिए। तो ये देखो ये अपने दो दो इलेक्ट्रॉन्स शेयर करता है यहाँ से, ये देखो जब ये दो दो इलेक्ट्रॉन शेयर करता है तो ये देखो यहाँ पे चार इलेक्ट्रॉन शेयर किए इसने, चार इलेक्ट्रॉन मतलब दो पेयर, तो यहाँ पे देखो डबल कोवलेंट बॉन्ड बना। सेम नाइट्रोजन में देखो यहाँ पे तीन इलेक्ट्रॉन शेयर होते हैं। ठीक है बच्चों, ये देखो तीन और तीन छः हो गए, तो छः इलेक्ट्रॉन मतलब कि तीन पेयर हो गए, तो तीन पेयर बन के बन गया आपका नाइट्रोजन। तो ऐसे बच्चों covalent bonds बनते हैं। I hope मैंने आपको बिल्कुल ही लेमन लैंग्वेज में समझाया, देसी भाषा में समझाया। फिर भी अगर आपका कोई डाउट हो तो वीडियो को कमेंट में लिखिएगा, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।